हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Gatiman IQ study channel पर। और जैसा कि आप जानते हैं कि यहाँ पे आपको साइंस की MCQs कराई जा रही है, जो ऑलमोस्ट सभी एग्जामों के लिए इम्पोर्टेंट है। जैसे कि आपके रीट हो गया, थर्ड ग्रेड अध्यापक Rajasthan, group D, patwari, forest guard, SSC, UP police, Bihar police, Bihar SI और एनटीपीसी वगैरह। इन सभी एग्जामों में जो साइंस के क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनके स्टैंडर्ड अब बढ़ते जा रहे हैं हैं और मतलब कहने का है कि इम्पोर्टेंसी और उसका स्टैंडर्ड दोनों बढ़ता जा रहा है। तो किस तरह के अभी एक एग्जामों में क्वेश्चन आ रहे हैं, वैसे क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करके यहाँ पे 500 MCQs करा रहा हूँ, जिसमें आज हमारा एपिसोड, नेक्स्ट एपिसोड है ग्यारह, पार्ट नंबर ग्यारह। तो आइए देखते हैं इसके अंदर जो इम्पोर्टेंट आपके क्वेश्चन है। तो इससे पहले यदि चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और दोस्तों को ज़रूर शेयर करें। और वीडियो आने में थोड़ा टाइम लग गया, उसके कई कारण हैं। हम्म, तो अब आपको कंटिन्यू वीडियो मिलेगी। तो अभी मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि अपने दोस्तों को शेयर करें और अपने क्वेश्चंस को कंटिन्यू जारी रखें। तो आइए आज के एपिसोड में चलते हैं, हम क्वेश्चंस को पढ़ते हैं और उसको सॉल्व करते हैं। पहले आपका 131 नंबर का क्वेश्चन रहेगा आज, यहाँ से स्टार्ट करेंगे। प्रकाश विकिरणों की प्रकृति कैसी होती है? अब आप जानते हो प्रकाश जो होता है वो विकिरण के रूप में होता है। तो ये जो प्रकाश विकिरण है इनकी प्रकृति कैसी होती है, यानी किस तरह के होते हैं ये? तो देखिए इनकी दो प्रकृति होती है। एक तो क्या होता है तरंग प्रकृति, तरंग एवं एक होता है कणीय प्रकृति। कणीय प्रकृति यानी प्रकाश विकिरण जो होता है वो तरंग के रूप में भी होती है और कणों के रूप में भी होती है, हैं। तो प्रकाश एवं कणीय प्रकृति दोनों के समान, दोनों के समान आपका आंसर होगा ये, ठीक है, ये आपका आंसर होगा, ठीक है। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और देख सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका कि प्रकाश की गति, जो प्रकाश की चाल होती है, हैं, गति किस माध्यम में सबसे कम होती है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि प्रकाश की गति किस माध्यम में सबसे कम होती है। तो आपको इसका एग्जैक्ट आंसर होगा कांच। अगर माध्यम कांच होगा तो जो प्रकाश की गति है वो सबसे कम होगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका नेक्स्ट, देखिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम के लिए कि अस्त होते समय सूर्य का लाल रंग क्यों दिखाई देता है? तो प्रकाश जब सूर्य अस्त होता है, आपने शाम को देखा होगा, इवनिंग टाइम में जाके देखना, उस समय जब सूर्य अस्त होता है तो सूर्य का रंग बहुत ज़्यादा लाल दिखाई देता है। तो प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण, प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण, ठीक है, जब प्रकाश का प्रकीर्णन होता है तो सूर्य का रंग इसके कारण लाल दिखाई देता है, हैं, अस्त होते हुए सूर्य का रंग, ठीक है। अगला क्वेश्चन रहेगा आपका दूरदृष्टि दोष यानी हाइपरमेट्रोपिया, है ना, दूरदृष्टि दोष निवारण के लिए, दूरदृष्टि दोष निवारण के लिए कौन से लेंस का प्रयोग किया जाता है? कौन से लेंस का प्रयोग किया जाता है? तो ये है आपका उत्तल लेंस। कौन सा है? उत्तल लेंस, इंग्लिश में कहेंगे कॉन्वेक्स, कॉन्वेक्स लेंस हैं। तो आपके उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। दूरदृष्टि दोष है, इसके निवारण के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। ध्यान रखना आप, ये क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछा गया, हर एग्जाम में लगभग पूछता है इस तरह के क्वेश्चन। अब आगे देखिए 135 नंबर का क्वेश्चन आपके बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट। हम्म, प्रकाश का रंग किससे निर्धारित होता है? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, प्रकाश का रंग किससे निर्धारित होता है? तो आप जानते हैं कि हम प्रकाश को पहचानते हैं क्यों? क्योंकि उसके अंदर एक गुण होता है और वो होता है तरंग दैर्ध्य का गुण। तो तरंग दैर्ध्य, और लाल रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है, आप ये भी जानते हैं। तो तरंग दैर्ध्य से आंसर आपका होगा, प्रकाश का रंग किससे निर्धारित होता है? तरंग दैर्घ्य से, हैं, ये इसका आंसर हो जाएगा। 136 में देखिए, 136 भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आपको आज के जो क्वेश्चन है प्रकाश से रिलेटेड और दर्पण से रिलेटेड ज़्यादा है, और दर्पण की बात आएगी तो लेंसों की भी बात आएगी, लेंस की बात आएगी तो दृष्टि पटल वगैरह जो ये होते हैं हमारे आँखों के संबंध में, और रंगों का तरंग दैर्ध्य, वो सभी को समावेश किया गया है। आज के क्वेश्चन को आप देखिए लाइन से, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हम्म, अब देखिए कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि पढ़ने में काम आने वाले दर्पण में कौन सा लेंस प्रयुक्त होता है। जब आप पढ़ते हो, यदि किसी स्टूडेंट्स के या किसी व्यक्ति के चश्मा लगा हुआ है आँखों पर, तो उसके अंदर कौन सा लेंस है? हम्म, तो उत्तल लेंस, आंसर होगा आपका उत्तल लेंस। और इसको अभी मैंने बताया था इंग्लिश में क्या बोलते हैं, कॉन्वेक्स लेंस, कॉन्वेक्स लेंस है। तो इस तरह से आपका इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम, किसी व्यक्ति का पूरा प्रतिबिंब, किसी व्यक्ति का पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए एक समतल दर्पण की न्यूनतम ऊंचाई कितनी होनी चाहिए? अब मान के चलो कि वह व्यक्ति आप हो, हैं, तो आप अगर किसी दर्पण के अंदर ये चाहो कि मेरा पूरा प्रतिबिंब जूते से लेकर पैर के और मैं सिर तक अपने आप को पूरा किसी दर्पण में देखूं, तो सवाल ये भी उठता है कि दर्पण कितना बड़ा होना चाहिए। तो व्यक्ति की ऊंचाई के आधा दर्पण की साइज क्या होनी चाहिए? व्यक्ति के ऊंचाई के आधा। यानी यदि आपकी हाइट सपोज करो छः फीट है, आपकी हाइट छः फीट है, तो दर्पण कम से कम तीन फीट का चाहिए। तीन फीट के दर्पण में आप अपने आप को पूरा प्रतिबिंब देख सकते हो आपका, ठीक है। तो ये इसका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है 138, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ऐसे तो सारे इंपॉर्टेंट है भाई, लेकिन मैं इनके अंदर वेरी इंपॉर्टेंट बोलता हूँ आपसे। दृष्टिपटल जो है रेटिना पर किस प्रकार का चित्र बनता है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये कि रेटिना पर किस प्रकार का, तो वस्तु से छोटा चित्र बनता है जो वस्तु होती है, और उल्टा बनता है। वस्तु से छोटा एवं उल्टा, इस प्रकार का चित्र बनता है दृष्टिपटल पर, यानी रेटिना पर। दृष्टिपटल बोले तो रेटिना, रेटिना पर किस प्रकार का चित्र बनेगा? हमेशा वस्तु जो होएगी उससे छोटा बनेगा, जितनी वस्तु की साइज रहेगी उससे छोटा और उल्टा प्रतिबिंब बनेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, किस रंग के प्रकाश की ऊर्जा सर्वाधिक होती है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, हैं। अब ये देखिए, अभी तक आपने क्वेश्चन पढ़े होंगे, तरंग दैर्ध्य किसकी ज़्यादा होती है, प्रकीर्णन किसका ज़्यादा होता है, सबसे कम तरंग दैर्ध्य किसकी होती है, प्रकीर्णन किसका कम होता है। लेकिन आज ये क्वेश्चन देखिए कि किस रंग के प्रकाश की ऊर्जा एनर्जी सर्वाधिक होती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है 139, सभी स्टूडेंट्स इसका ध्यान रखें। तो इसका आंसर होगा आपका नीला प्रकाश, नीला प्रकाश, इसकी ऊर्जा सर्वाधिक होती है। इसको मैं रेड लाइन से अंडरलाइन कर रहा हूँ। बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये, ध्यान रखना एग्जाम के दृष्टिकोण से कि किस रंग की प्रकाश की ऊर्जा सर्वाधिक होती है। तो नीले रंग के प्रकाश की, यानी नीला प्रकाश की ऊर्जा जो होती है वो सर्वाधिक होती है, हैं। अगला क्वेश्चन देखो, वायुमंडल में प्रकाश के प्रकीर्णन का प्रमुख कारण क्या है? अब वायुमंडल में प्रकाश का प्रकीर्णन हो रहा है जिसके कारण आसमान भी नीला दिखाई दे रहा है आपको, हैं, कई रंगों का भी आपको आभास हो रहा है। तो उसके प्रकीर्णन का कारण क्या है? तो उसके प्रकीर्णन का कारण आप अच्छे से जानते हो कि उस वायु में उपस्थित धूल के कण हैं, ये आपने पढ़ा भी होगा। वायु में उपस्थित धूल के कण, है ना। वायुमंडल में प्रकाश के प्रकीर्णन का प्रमुख कारण है वायु में उपस्थित धूल के कण हैं। अब ये देखो, ये 140 तक हो गया। अब 141, 142, 143, 144 और 145, ये जो पांच क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो इसके लिए मैं इन क्वेश्चनों को लेकर आया हूँ आपके लिए कि आपको इनके मान याद होने चाहिए, क्योंकि क्वेश्चंस बनते हैं इस तरह के, कई एग्जामों में देखे गए हैं कि लाल रंग का तरंग दैर्ध्य कितना होता है। अब आपको ये तो पता है कि सबसे ज़्यादा तरंग दैर्ध्य होता है, पर कितना होता है लाल रंग का तरंग दैर्ध्य? तो बासठ सौ अंगस्ट्रोंग से छिहत्तर सौ अंगस्ट्रोंग के बीच, बासठ सौ अंगस्ट्रोंग, ये अंगस्ट्रोंग से छिहत्तर सौ एंगस्ट्रोंग के बीच, और एक एंगस्ट्रोंग का मान होता है दस की घात माइनस दस मीटर। हम्म, तो ये आप याद रखना, बासठ सौ एंगस्ट्रोंग से छिहत्तर सौ एंगस्ट्रोंग के बीच लाल रंग के तरंग दैर्ध्य का मान होता है। हम्म, उसके बाद आता है आपके बैंगनी रंग का तरंग दैर्ध्य कितना होता है, बैंगनी, तो ये उनतालीस सौ से चौवालीस सौ साठ, ये उनतालीस सौ से चौवालीस सौ साठ एंगस्ट्रोंग के बीच बैंगनी रंग का मान होता है आपके। ये सब आप अच्छे से याद रखना, क्योंकि एग्जाम के अंदर ये पूछे जाएंगे आपसे हंड्रेड वन परसेंट है। उसके बाद अगला रंग देखो आपका हरे रंग का तरंग दैर्ध्य कितना होता है, ग्रीन कलर की बात कर रहा है, और मैंने ज़्यादातर यहाँ पे वही कलर उठाए हैं जो आपके सिग्नल से रिलेटेड है, रेलवे के अंदर सिग्नल से रिलेटेड जो होते हैं, जैसे आपके लाल भी आता है, पीला भी आता है, ग्रीन भी आता है, नारंगी भी आता है। तो ये जो आपके हरा वाला है ये पाँच हज़ार एंगस्ट्रोंग से सत्तावन सौ एंगस्ट्रोंग, ये पाँच हज़ार एंगस्ट्रोंग से सत्तावन सौ एंगस्ट्रोंग के बीच में होता है। आप देखिए खतरे के लिए लाल रंग का प्रयोग हो जाएगा आपके, सिग्नल आगे बढ़ने के लिए ग्रीन हो जाता है, धीमे धीमे चलने के लिए लगभग येलो रहता है। तो ये जितने भी रंग आपके होते हैं सिग्नल के अंदर या प्राथमिक कलर आपने पढ़ा होगा बी जी आर, बोले तो ब्लू रेड और ग्रीन हैं। तो मैं आज 145 तक लाया हूँ, एक ब्लू का भी मैं लिखा दूंगा, मैंने इसमें ऐड नहीं किया है, 146 कर देंगे इसको। तो अभी आप हरे रंग का तरंग दैर्ध्य देखिए 5000 एंगस्ट्रोंग से सत्तावन सौ एंगस्ट्रोंग। अब बात आती है 144 क्वेश्चन की, पीले रंग का, तो पीले रंग का कितना है, सत्तावन सौ से सत्तावन सौ से उनसठ सौ एंगस्ट्रॉन्ग, उनसठ सौ एंगस्ट्रॉन्ग। इसको याद रखना बहुत आसान है, टेंशन मत लेना। लाल वाले का तो आप वैसे ही याद कर लेना, बासठ सौ से छिहत्तर सौ एंगस्ट्रॉन्ग। उसके बाद बैंगनी का याद करना, क्योंकि लाल का और बैंगनी का रिलेशन ही होता है, प्रकीर्णन का रिलेशन होता है। अब तरंग दैर्ध्य सबसे ज़्यादा लाल का होता है, बैंगनी का उनतालीस सौ से चौवालीस सौ साठ हो जाएगा। उसके बाद देखो आप हरे रंग में देखना पाँच हज़ार से सत्तावन सौ एंगस्ट्रॉन्ग, और फिर जस्ट सत्तावन सौ से बढ़ा के उनसठ सौ एंगस्ट्रॉन्ग हरे के बाद पीले का कर दिया यहाँ पे, हैं। और अब लास्ट बच गया हमारा नारंगी रंग का, तो नारंगी रंग का उनसठ सौ से इसके आगे कर देंगे सीधे बासठ सौ इसके आगे, इसलिए मैंने इस तरह से जमाया इसको, उनसठ सौ से एंगस्ट्रॉन्ग से ये बासठ सौ एंगस्ट्रॉन्ग, ठीक है। देखो यहाँ से रिलेशन स्टार्ट करेंगे हम। हरे रंग का तरंग दैर्ध्य पाँच हज़ार एंगस्ट्रॉन्ग से सत्तावन सौ, हरे के बाद पीले की बात कर लेते हैं तो आप जानते हो जस्ट सत्तावन सौ से उनसठ सौ, और इसके बाद नारंगी की बात कर देंगे तो उनसठ सौ से बासठ सौ। इस तरह से इसको तीनों को रिलेट कर देना आप। एक बज गया आपका वन फोर्टी सिक्स पर मैं लगा देता हूँ नीले रंग का, है नीला, नीले रंग का, नीले रंग का तरंग दैर्ध्य, तरंग दैर्ध्य होता है। तो आपके जो नीले रंग का तरंग दैर्ध्य होता है नीला, जो मैंने यहाँ पे बोला ना प्राथमिक रंग, अगर आपसे पूछे प्राथमिक रंग, प्राथमिक रंग कौन से होते हैं या प्राथमिक कलर, तो आप सिर्फ यूँ याद रखो बी जी आर, आपको हिंदी में याद नहीं रहेगा। ब्लू, ग्रीन और रेड, यानी लाल, हरा और नीला प्राथमिक रंग होते हैं। और इन्हीं तीन रंगों से, इन्हीं तीन प्राथमिक रंगों से मिलकर अन्य रंगों को बनाया जाता है, वो द्वितीय कलर कहलाते हैं। तो ये मैं जब पढ़ाऊँगा तब आपको आगे पढ़ाऊँगा, ठीक है। ये अभी मैंने ऐसे कॉमनली बता दिया आपको ताकि आप प्राथमिक रंग को याद रखें। ये भी पूछे जाते हैं कि प्राथमिक रंग कौन से हैं, ये तीनों दे देगा ऑप्शन ए, दूसरे कलर दे देगा ऑप्शन बी, तीसरे कलर दे देगा ऑप्शन सी और चौथे कलर दे देगा उपरोक्त सभी। तो आपको ये तीन बताना है बी जी आर. हम्म, बात करते हैं नीले रंग के कितना मान होता है। नीले रंग का जो होता है एंगस्ट्रॉन्ग, तो ये होता है चौवालीस सौ साठ से छियालीस सौ पचास, चौवालीस सौ साठ एंगस्ट्रॉन्ग से छियालीस सौ पचास एंगस्ट्रॉन्ग के बीच में। तो ये आप इस तरह से इतने क्वेश्चन आज के एपिसोड में आपके हो गए, वन फोर्टी सिक्स क्वेश्चन हो गए, पाँच सौ मुझे करवाने हैं। प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण लेके आता हूँ मैं, किसी कारण से मेरी वीडियो आठ दस दिन नहीं आई है तो उसके लिए मैं खेद प्रकट करता हूँ। और अब आपको मैं कंटिन्यू वीडियो दूंगा। हम्म, आगे हमारी मैथ की भी वीडियो आएगी इसी चैनल पर। तो आज के एपिसोड में यहीं तक। आप अपनी तैयारी को बेहतर करते रहिए, पढ़ते रहिए, और मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसा ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के साथ या किसी साइंस के टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, टेक केयर।